हेलो डियर स्टुडेंट्स आज हम इस वीडियो में करने वालें क्लास 11 का हिस्ट्री के चेप्टर नमबर 6 तीन वर्ग और इस चेप्टर के मोस्ट इंपॉर्टन कोशन हम करने वाले हैं टोब 20 कोशन और ये सारे कोशन दोस्तों नए पार्ट करम के अधार पर तैयार किये ग पैला प्रसन है इस चेप्टर का सामन्तवाद सब्द किस्से बना है तो सामन्तवाद सब्द जर्मन सब्द किस्से बना है तो जर्मन सब्द फियूड से जी हां जर्मन सब्द फियूड से बना है और फियूड का अर्थ है भूमी का तुकड़ा प्रसन में तो उपजाओ भ बिक्षू कहां रहा करते थे मद्द कालिन बिक्षू मठों में रहा करते थे प्रशन अगला है टीत क्या था टीत दोस्तों चर्च को किर्शकों से एक वर्ष में उसकी उपच का दस्वा भाग लेने का दिकार था इसे ही क्या कहते थे टीत कहते थे टीत एक परकार कर था और ये उपज कर रितना भाग होता था तो दस्वा भाग होता था प्रसंद है मद्द काल किसे कहते हैं इसकी विसेश्था क्या थी पांसो इसवी से पंद्रह सो इसवी तक के काल को क्या कहते हैं मद्द काल के नाम से जानते हैं मद्द काल के नाम से जानते हैं इसकी विसेश्था सामन्त वाद ने यूरोप के रादनेतिक तथा आर्थिक जीवन में महतिपुर्विम का निभाई मद्दिकाल में कोई केंद्री सत्ता नहीं थी इसलिए इसे अंदकार युग भी कहते हैं अगला है दोस्तो फ्रायर का क्या रथ है फ्रायर इस्थान इस्थान पर घुम कर लोगों को उवदेश देने और दान लेकर अपने जीव का चलाने वाली भिख्चू को फ्रायर कहा जाता था ये वो भिख्चू थे जिन्होंने मटो मरेना अस्विकार कर दिया और एक इससान से दोसे सान तक घुमकड जीवन वेतित किया करते थे चलिए नैस्थ है स्रेल्णी क्या थी दोसे क्या कहा जाता था दोस्तो एक लाइक बनता है वीडियो जरूर सब्सक्राइब करते हैं और वीडियो में बने रहें एंड तक देखें कि काफी महत्यपूर होने वाली दोस्तो प्रसन है अगला है कत्हिडरल क्या था बारवी सदी के फ्रांस में बनने वाले भवे चर्च इनके आसपास बने नगर कत्हिडरल कहलाते थे जी हाँ तो चर्च क्या कहला है तो बारवी सदाब्दी में जो बड़े बड़े चर्च भवे चर्च बन रहे तो उन्हें कत्हिडरल कहा गया और इनी चर्चों के आसपस जो सहर बसे थे उन्हें दोस्तों क्या कहा गया काथेडरल नगर के नाम से जाना जाता है अगला है फ्रांस के सर्फ और रोम के दास की जीवन की दसा की दूलना कीजी जी हाँ फ्रांस के सर्फ और रोमन के दास की दसा कैसी थी तक अगर हम फ्रांस के सर्फ की बात करें तो फ्रांस में सर्फ अर्थात किर्सी दास लाडों की भूमी पर किर्सी करते थे इसलिए उन्हें अधिकतर उपज भी लाडों को ही मिलती थी उनसे बिगारी भिली जाती थी वह लाड की आग्या कि बेना जागिर नहीं छोड़ सकते थे, शिर्फ केवल अपने लॉड की चक्की में आटा पीश सकते थे और उन्हीं के ही तंदूर में रोटी सेख सकते थे और उनकी मदिरा संबीड़क में ही मदिरा और बियर त्यार कर सकते थे और लाडो को उनका विवाह ताय करने का भी अधिकात थे, शिर्फ की विवाह करने का भी लाडो को सौपा गया था रोम के दास के अगर हम बात करें, तो रोम के दासों जो उन्हीं बहुत ही कठोर था उनसे कई कई घंटे तक लगातार काम लिया जाता था उन्हें समुहों में बेडियों में जकर कर रखा जाता था ताकि वो भाग ना जाये, सोते समय भी उनकी बेडिया नहीं खोली चाती थी उन्हें अधिक से अधिक बच्चा पैदा करने के लिए कुस्साहिद किया चाता था क्योंकि उनके बच्चे भी बड़े होकर दास बनते थे कुछ स्वतन दास भी थे, उनका जीवन बहतर था, ठीक है? स्वतन दास जो थे, उनका जीवन बहतर था किन से? रोम के दासों से, चलिए, नेस्ट मेनर क्या थे दोस्तों, तो मेनर उबजाव भूमी को मेनर कहते थे फिफ क्या थे, जी हाँ, लोड नाइट को भूमी का एक भाग देता जी हाँ लोड द्वारा नाइट को परदान की भूमी क्या कहला थे थे, फिफ कहला थे चलिए अगला परसन कैथोलिक चर्च का चर्च एक सक्तिसाली संस्ता थी कैसे तो कैथोलिक चर्च एक स्वतंत संस्ता थी जिसके पास अपने नियम थे उसके पास राज़त वरदी की भूमी होती थी जिसे जिससे प्रयों कर वोगाता था राइट चलिए अगला परसन है कैथोलिक चर्च की आए के दो सुरोद बताईए तो कैथोलिक चर्च के आए के दो सबसे बड़े सुरोद थे दोस्तो पहला किसानों से मिलने वाल अक्का जिसे हम टीत कियाते थे और दूसरा धनियों लोगों दोरा अपने करल्यान तो था मरन उपरांत अपने रिशिदारों के करल्यान के लिए दिया जाने वाला धन यह कैथोलिक चर्च के आए के दो परमुक सुरोद थे अगले प्रसन दोस्तो प्रसन में नो है यूरोप के जिहाँ यह यूरोप के यह यूग लिखिद दिया दोस्तो उकलत से यह यूरोप के दो सबसे अधिक प्रसिद मट कौंज थे तो पहला था पन्दर सोन तीस इसवी में इटली में स्थापित सैंट बैंडिक्ट का मट और जूसरा नो सो दमसी में बरगंडी में स्थापित क्लीन जिहां क्लीन का चर्च चलिए टैली क्या था और कौन लोग इससे मुक्त थे टैली एक परकार का प्रतक्ष कर था जो राजा किर्शक पर लगाते थे पादरी तथा अभिजात वर्ग इस कर्ज से मुक्त थे चलिए प्रसन है अगला है फ्रांस में स्टेटर्स जर्नरल का दिवेशन कब हुआ तो फ्रांस में स्टेटर्स जर्नरल का दिवेशन दोस्तों 1614 इसी में वह था और यह लुई तेरह में द्वारा बुलाये गया इसके तीन सदन थे जो समाथ के तीन ब्रगों का प्रतिनीदित करते थे और इसके पश्चाथ 1789 में 1789 में इसे फिर नहीं बुलाये गया निहीं 79 तक से फिर नहीं बुलाया गया क्योंकि राजा 3 वर्गों के साथ अपने सकती नहीं भाटना चाहे थे चलिए नाइट कौन थे नाइट एक कुशल घोड़सवार थे नवी सताब्दी में यूरोप में इस थानिये युद्ध काल के दोरान इन युद्धों के लिए कुशल घोड़सवार के अवसकता थी और इस अवसकता को नाइट नहीं पूरा गया और वह एक अलग वर्गी ग्रूप में सामने आए चेलिए अगला परसें दोस्तो दोस्तो एक लाइक बनता है और कमन भी जरू कर दिए जी अगला है राष्ट राज्यों के विकास में किन तत्यों ने साहता पहुचाई इन राज्यों में विक्सित राजनितिक विवस्ता को वरणन करे यहां सभी परसंद पूछा जा सकता है राष्ट राज्यों की विकास में किन तत्यों ने साहता पोचा यह दोस्तों मोस्ट मोस्ट इंपोर्टन कोश्टन जी से हम कहते हैं वेरी वेरी इंपोर्टन कोश्टन में से एक है अगर राष्ट राज्यों की विकास की बात करें दोस्तों तो इसमें सबसे पहले हो गही थी और इससे के कारण सक्तिसालि सास में पूर सत्ता है अपने हाथ में लेख दूसरा मद्यमवर सक्तिसालि होगई मद्यमवर की सक्तिय बढ़ गई इससे भी गित क्दे gi 파ं़ सायता मिली त्युutet का र साही आप माथ वाथ किक वह उन लिखे गए साहित निपी राश राज़ों के विकास में बहुत साय तकी और नय राश राज़ों के सासद सकतिसाली दिरॉंकस राज़ाओ खात्में था चलिए अगला प्रसन प्रसन है यूरोप में मद्द काल के अंतियम वर्सों में किस ने समाजिक वर्ग का विकास हुआ और क्यूं? यहां, यहां, यह भी कोशन बहुत पुछा categor है तो यурोप में, मद्यकाल के अंतियों बर्सों में किस नए, जीहां, किस नए समाजिक वर्ग का ऒुदा हुआ और क्यूं? तो हम देख सकते हैं तो मद्दिकाल के अंतिम वर्शों में वेपार में दोस्तों बहुत बड़ी उनिती होगी थी और इसके प्रणाम सुरूप ये निकला कि इस यूग में नय वर्ग जन्म हुआ जिसे क्या कहा कि दोस्तों वेपारी वेपारी वर्ग का उदय होता है राइट और इसके विशेस्ता क्या थी अगर हम बात करें देखें तो इसमें धरम युद्धों के कारण यूरोप में लोग जो भोग विलास की विस्तों के मांग बढ़के जी हाँ जो धरम युद्ध हुआ था यूरोप में उसके चलते किया हो दोस्तो भोग विलास की विस्तों के मांग बढ़के और इसके बहुत से लोग इन विस्तों के वेपार करने लगे और इस प्रकार व वस्तों का गयर क्रिश्टिकर वस्तों का साथ विन्मे करने लगे और इससे भी वेपारी वर्ग के विकास को काफी प्रुस्टाहन मिला ठीक है चलिए नेस्ट परसन है यूरोप में मद्यूगीन मठों के दो गुण तथा दो दोस बताईए तो यूरोप में जो मद्यूगीन के सिख्षा के दर उप में कर किया और इस प्रवत पूरे उरोप में घ्यान का प्रस्था Ho new day अगर हम बात करें इसके दो धोस्ते, इन मटो ने भूमी और अत्ति धन अबने पाशका कर लिए, धन एकत्रित कर लिए, अत्ति ने अब बिख्शू बिख्षूणें के सासा रहने कर अरब्रस्चार ज़्यादा फैल गया, जो विख्शू बिख्षूर थे, प्रस्ट नमर 16 है यूरोप में 16 सदापदी का संकट क्या था इसके लिए कौन-कौन से कारा कुतरदाई थे इस संकट के क्या प्रणाम निकले यह दोस्तों वेरी-वेरी तो देखते हैं जैसे क्या होता है महां पर मौसम पर बतन हुआ तो तेरी भी सदापदी के अंद तक उत्ति यूरोप में पिछले 300 वरसों के अधिक गरम गिर्सम रितू का अस्थान आपके ले लिए तो थंडी रितू ने लिया इसके साथ जब सीथ रितू ने ले लिया तो फसल उगाने वाले मौसम चोटे हो गए और उची भूमी पर तो फसल उगाना और भी कटिन हो गया था दूसरा उस तो गहन जुताई और जनसंक्या में विर्दी भी तेरी सताब्दी से पहले के अनुकूल जलवायों ने अनेक जंगलों तथा चारागाहों को किर्शी भूमी में बदल दिया परन्तू गहन जुताई ने तीन से त्री फसल चक्रवस्ता को बावजूद बहुमी को कमजोर बना दिया ठीक है और जनसंक्या भी लगातर बढ़ चोथा करणता दोस्तो माहमारी संक्ट का माहमारी क्या हुआ कि बारवी तद्धा तेरी सताब्दी में वाडिजव में विस्तार के परामसू पूरे देश में विपार करने वाले पोत जो जहाद थे यूरूपे तड़ो पर आने लगे और जहाजों के साथ से बढ़ बर संक प्लेग जी हाँ ब्यूबनी प्लेग कहा गया और ये पूरी तरह से प्रवाइद हो गया और वहां के जन संक्या चार्लिस परसंट थी और इसके प्रणाम क्या निकले दोस्तो इसके प्रणाम क्या निकले पर अगह हम प्रणाम के बात करें तो इस विनासीलता के साथ सी उत पादर के बूले एकाग गिर के और पले के बाद इंगलेंड में मजदूरों विसेश कर जो किर्शक थे किर्सी मजदूरों की मांग बढ़ गई जिससे मजदूरों की दरें भी 250 पर 30 तक विर्दी हो गी थी चलिए अगला परसने सामंत वाद क्या है इसके पतन के क्या क तुकड़ा और सामंत वात के पतन के कारण कैंते बतन वे हैं, अगर पहले कारण की बाद करें तो, फ़र्ष्ट कहा है धा जुदूилась, इसकैला कर दिए जिंदू जनता में रास्टिता किया विकास तीसरा जो गार था वेपार की विरिद्धी की कारण एक नए वेपारी वर का जर्म भा और उन्होंने राजाओं को आने परकार के कर देने सुरू कर दिये जब था अगर हम देखें तो इंग्लेंट था फ्रांस में लंबे समय तक युद चलता रहा तो युद भी एक वज़ा थी सामन्तवाद के समापती की युद और इन युदों में बड़े-बड़े सामन्त मारे गे और उनकी जागरों को राजा ने अपने हाथों में ले लिया पांचमा अगर कारण बड़े जाता है जो समापती के वो था सत्ता हीं समापतों की जागरे भी राजावन उच्छी ली उसके लावा च्छाटा कारण जो दोस्तों वो है कि गोला बारुद का विसकार हो जाने से राजा की सक्ति बहुत बढ़ गी अब राजा को समापतों बने बहुत रहने के वो सकता नहीं रही राइट तो यह थे समापती के कारण अगरा प्रसंदों दोस्तों लोड तर नाइट के आपसे समापतों की संशिप्ट जानकारी जी जी हाँ Lord & Knight के संबंदों की Zhanship जानकारी यह квoshen काफी महत्व हूँ कोशन दोस्तो यह बाहर-बाहर पूछा गया और इस पूछा जानी पूरी तो Lord & Knight के संबंद की के दोसो जो Knight जोस दो Knight Lord से Lord से उसी परकार संबन दित है उसी परकार संबन दित था ठीक है उसी प्रकार संबंदी था जैसे राजा जैसे लोड राजा से संबंद होते थे लोड नाइट को भूमी का एक भाग देता था और उसकी रक्षा करने का वचन देता था लोड यहां रक्षा करने का वचन देता था नाइट और इस भूबाग को क्या कहा गाता है फीफ कहाते थे फीफ को उत्रधिकार में भी पराप्त किया जा सकता था जी हाँ उत्रधिकार में भी पराप्त किया जा सकता था और यह जो होता था वो हजार से लेकर दो हजार एकड या उससे अधिक छेतम फैली भी हो सकती थी इसमें नाइट और उसके परिवार के लिए एक पंचक्की और मदरा संपीड़क कैतरिक्त उनका घर चर्च और उसके निर्भर वेक्तियों के रहने का इस्थान होता था सामन्ती मेंदर के तरह फीफ की भूमी को भी किर्सक जोते थे फीफ के बदले में नाइट अपने लोड को एक निशित धनासी देता था और युद में उसकी और से लड़ने का वचन देता था अपनी सेन कुसलता को बनाय रखने के लिए नाइट जो थे दोस्तो वो प्रते दिन कुस समय के लिए पुतलों से लड़ने था अपने बचाओं का अभ्यास भी करते थे नाइट अपनी सेमय अन्य लोडों को भी दे सकता था प्रंतु उसकी सर बतम निश्टा अपने लोड के परती ही होती थी फीर है यहे लोड्स नाइट काँसी संबन क्शन नंबर 19 है सामन्त वाद करा राजनितिटीक और अर्थिक महत के चर्च सामन्तावर्ण के जगें हां सामन्त वाद की राजनितिक और ऊर्थिक महत को बिरन की топ के जिये है इस तरह बहुत परिवर्दन हूं अगरmeye निती ही रूप से देखे में नवीन सासन पधिति की करनर्ण केंड्र Kंध्र सट्प्रूइब HAAK करने लगे इस व्यवस्ता में कानून तथा निया कोई आदार नहीं था आर्थिव रूप से लोगों के जीवन बहुत जीवन बड़ा पिछल गया और इस यूग में दास की सुखों का सोचल किया जाता था नगरों के भावकार इस यूग में व्यपार ठप हो गया वास्तों म अगर बात करें तो सामंति धाचे में आर्थिक जीवन मुकता गरामिल था काम किसान करते थे और उसके उत्पादन के बहुत बड़ा भाग सामंतों के हातों में चला जाता था ठीक है दूस्तों चलिए अगले हैं फ्रांस के कथिड्रिल नगर के किस परकार अस्तितु में तो अगर हम फ्रांस के कथिड्रिल नगर की बात करें तो धनीवे पारी चर्चों को बहुत अधिक दान देते थे और फ्रांस में जो चर्च होते थे वो बड़े-बड़े चर्चों का निर्माण होने लगए पारी दान देने के कारण और इनहीं क्या कहा गया इनहीं पिर भी लोगों के बिबिनी समूहों ने अपने स्रम चाहे वस्तूओं तरधन से उनके निर्माड में सहयोग दिया। कथिडरल पत्थर के बने होते थे और उन्हें पूरा करने में कई के वर्ष लग जाते थे। उनके निर्माड के दुरान कथिडरल के आसपास कचितर और अधिक बस गया और उनके निर्माड कार पूरा होने पर वे तिर्थिस्तल बन गे इस परकार उनके चार और चोटे चोटे नगर उभर कर आए यही क्या कहला है दोस्तों कथिडरल नगर कहला है ठीक है चलिए अगल हुआ हम उसे किस नाम जानते हैं तो मांद द्राइग काल के एंतिव वर्स वेपार बहुत होनी थी की और इसका एक महतपूर परनाम यह निकला ने वरक जनुए और इसे क्या कहा गया वेपारी कहा गया धर्म और क्यूं हुआ इसका विकास क्योंकि धर्म विद्यकार और यूरोप में भोग विलास की वस्तों की मांग बढ़ गई इसके कार बहुत सो लोग वस्तों को वेपार करने लगे और इस परकार वेपारी का वेपारी का विक्वास हो गया और किसी विकास कार और किसान किसी कत भूमी आगले हैं मद्दकाली यूरोप के समाज पर चर्च के परभाव की चर्चा कीजिए यहां यूरोप के समाज पर चर्च के परभाव की बात करें यूरोप वाशी इसाइक से तो बन गए थे परंतु उन्होंने अभी तक चमतकार उरिती रुवाजों जोड़े अपने पूराने विश्वासों को पूरी तरह नहीं छोड़ा था क्रिस्मस और इस्टर चोथी सताब्दी में ही कैलंडर की महत्पूर इतितिया बन गे थे 25 दिसंबर अग्या अगर हम बात करें इसी दिर इनकी मिर्थ होते हैं जीवित हो जाते हैं परंतु इसकी तिथी नीशित नहीं थी क्योंकि इसने चंद्र पांच पर बड़े गिर्जगरों के लंबी आत्राओं पर जाते थे तो यह था मद्द कालिंग रूप के समाज पर चैज़ का परभाव अगला है दोस्तो परसंद तीन वर्गों से क्याइब रहे तो दोस्तो तीन वर्ग यह वर्ग थे इसाई पादरी भूमी धाराग अभिजात वर्ग था किर्सक दोस्तों चैप्टर के सारे इंपोर्टन कोशन हमने कर ली है और इन कोशन से बार एक भी परसंद आपके एक्जाम में नहीं आए दोस्तों दोस्तों वीडियो को इसी बात के लिए एक लाइक जरूर कर दें और अपने दोस्तों को भी सेर कर दोस्तों चै तक के लिए जैहिन